नमस्ते दोस्तों मैं आसा हूँ और मैं आपका स्वागत करती हूँ हमारे आसास Mindful Living YouTube चैनल पर मैं आप सभी को धन्यबाद देना चाहती हूँ कि आपने हमारे चैनल के वीडियो को देखा आपका समर्थन हमारे लिए बहुत महत्तोपूड है अपना सहयोग ऐसे ही बनाए रखिएगा अब बढ़ते हैं आज के विशाई की ओर हेलो दोस्तो आप सभी का आसास Mindful Living चैनल पर स्वागत है अगर आप इस चैनल पर नए है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा आज हम बात करने जा रहे हैं बुद्धाज हैंड एक अनोखा और रहस्य मय फल के बारे में बुद्धाज हैंड जिसे बैग्यानिक रूप से सिट्रस मेडिका वर के नाम से जाना जाता है सारको डेक्टाइलिस सम्रीद देत्यासिक और सांस्कृतिक महत्वाला एक अदृत खटे फल हैं ऐसा माना जाता है कि इसकी उत्पत्ति पुरोत्तर भारत या चीन में हुई है इस खटे किस्म की विशेष्ता इसकी आसामानिय उपस्ति है जो केंद्री आधार से फैली हुई कई पीली उंगलियों से मिलती जूलती है जिसे अक्सर प्रार्थना या आशिरव प्रतिकात्मक महत्व रखता है जहां इसे एक पवित्र प्रशाद माना जाता है सद्यों से बुद्ध का हाथ धार्मिक समारहों से जुड़ा हुआ है जो पवित्रता और सौभागे की भावना लाता है अपने सांस्कृतिक संबंदों से परे इस सुगंदित फल ने पाक अ उपयोग आमतोर पर विभीन ब्यंजनों और पेपदार्थों के स्वाद के लिए किया जाता है। ताकि कुछ अन्य खट्टे फलों की तरह मुक्यधारा में नहीं बुद्धाज हैंड अपने विशिष्ट आकार और इसके चारों और बुने गए इतिहास और परंपरा की सम्रीद टेपेश्ट्री के साथ लोगों को आकरसित करता है। बुद्धाज हैंड से जुड़े कुछ संभावित लाव। अरोमा थेरपी बुद्धाज हैंड में मौजूद सुगंदी तावस्यक ते लिशे अरोमा थेरपी के लिए एक लोग प्रिये विकल्फ बनाते हैं। माना जाता है कि खट्टेपन और उत्सा बढ़ाने वाली खुस्बू में सान्त और तनाव से राहत देने वाले गुड होते हैं। अन्य खट्टे फलों की तरह बुद्धाज हैंड में बिटामिन सी और विवीन फाइटो केमिकल जैसे एंटी आक्सिडेंड होते हैं। एंटी आक्सिडेंड सरीर में मुक्त कड़ों से लड़ने में मदद करते हैं जो उम्र बढ़ने और विवीन बिमारियों में योगदान कर सकते हैं। पाचन स्वास्त बुद्धाज हैंड सहीत खटे फलों में मवजूद प्राक्टिक योगिकों से पाचन संबंदित लाभ हो सकते हैं। फाइवर सामगरी स्वास्त पाचन का समर्थन कर सकती है और फल का ताजा स्वाद भूख को तेजित कर सकता है। प्रतिरक्चा प्रडाली का समर्थन करने में अपनी भूंका के लिए जाना जाता है। सउंदर्य परक और पाक कला में उपयोग हलाकी गूदे की कमी के कारड़ इसका आधिक मात्रा में सेवन नहीं किया जाता है। लेकिन बुद्धाज हैंड का उपयोग अक्सर पाक कला में इसके सुगंदित स्वाद के लिए किया जाता है उसा को ब्यंजनों पे पदार्तों में जोड़ा जा सकता है या विभीन ब्यंजनों में स्वाद बढ़ाने के लिए उपयोग किया जा सकता है प्राक्तिक कीट विकर्षक माना जाता है कि बुद्धाज हैंड की खटी सुगंद एक प्राक्तिक कीट विकर्षक के रूप में कार्य करती है कुछ छेत्रों में फल या उसके छिलके को रखने से कीडों को रोकने में मदद मिल सकती है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस पर कमेंट्स लाइक सेयर कीजिए चैनल के सपोर्ट के लिए और दिये गए बेल आइकन को फ्रेस करिए जा ताकि आपको नई अपडेट और नोटिफिकेशन मिलती रहे धन्यवाद